नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Oflotek m syrup के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक बच्चे को देना चाहिए, इन सभी बातों के इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, Oflotek m syrup आता है मेडिटेक कंपनी का, तीस एम एल की बॉटल है। इसमें जो सॉल्ट है वो है ofloxacin एंड मेट्रोनिडाजोल। तो ofloxacin में से पचास एम जी है और मेट्रोनिडाजोल है इसमें सौ एम जी, पाँच एम एल की कंटेंट में, ठीक है। तो पैंसठ रुपये इसका एम आर पी है, लेकिन ये जेनरिक प्रोडक्ट है तो आपको कम प्राइस में मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग पेट की इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि पेट में किसी तरह की इन्फेक्शन हो जाना, पतले दस्त लगना, डायरिया, पेचिश, खून वाले दस्त होना, या फिर दस्त में झाग वगैरह आना, पस आना, पेट में गैस बनना, मरोड़ पड़ना, या फिर जब बच्चे के दांत वगैरह निकलते हैं तब भी ऐसी प्रॉब्लम होती है। अगर बच्चे को देखिए उल्टियाँ हो रही हैं, दस्त हो रहे हैं साथ में, तो ऑन्डेस्ट्रॉन सिरप देना चाहिए, साथ में ओ आर एस देना बिल्कुल ना भूलें। तो पेट की इन्फेक्शन के लिए बहुत बढ़िया सिरप है। इसकी डोज़ की बात करें तो एक अगर एक दो साल का बच्चा है, दो साल तक का बच्चा है, तो आप इसे पाँच पाँच एम एल सुबह शाम सुबह शाम दे सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं देना चाहिए, क्योंकि हर बच्चे की कंडीशन अलग अलग होती है। उसको चेक कराना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि पेट की इन्फेक्शन अलग अलग हो सकती है। कितनी इन्फेक्शन ज़्यादा है तो ज़्यादा भी बता सकते हैं, अगर कम है तो कम बता सकते हैं। फिर भी इसका उपयोग तीन दिन तक बताते हैं, ज़्यादातर तीन से चार दिन या पाँच दिन बस। इसको लगातार नहीं दिया जाता है, जितने दिन डॉक्टर बताते हैं उतने दिन ही इसका उपयोग करना चाहिए। और अगर बच्चा दो तीन साल का है तो पाँच एम एल दिया जा सकता है, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं देना है। इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें, नुकसान की बात करें, तो अगर इसको देने से बच्चे को कब्ज़ बन जाती है पेट में, मतलब सूख जाती है लेटरिन भीतर अंदर ही, ठीक है, तो इसे मुंह सूख जाना या फिर भूख कम लगना, सिर दर्द होना, उल्टी होना, मतली होना, ऐसी कोई भी दिक्कत लगती है अगर बच्चे को इसको देने से, तो आप इसे तुरंत बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।